हेलो दोस्तों, welcome back to the daily dose box. तो दोस्तों 2024 के लिए Jawahar Navodaya Vidyalaya की सारी परीक्षाएं खत्म हो गई, यानी कि 2024 में जिन जिन क्लासेस में एडमिशन होना है, चाहे वो class 6 हो या फिर वो हो क्लास नाइन्थ या फिर वो हो क्लास इलेवेंथ, तीनों क्लासेस के एग्जाम ओवर हो चुके हैं और अब बारी है आप सभी के रिजल्ट की, और जिसका इंतजार आप सभी लोग कर रहे हैं बेसब्री से। और लगभग हर वीडियो में दो चार दस कमेंट ऐसे आ ही जाते हैं जहां पर बच्चे ये पूछते हैं कि सर class 6 का रिजल्ट कब आएगा, सर अभी क्लास नाइन्थ का एग्जाम हुआ है उसका रिजल्ट कब आएगा, क्लास इलेवेंथ का रिजल्ट कब आएगा। तो हैंग ऑन, आपको यहां पर मिलेगी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन। इसके अलावा आपको और कहीं ऑथेंटिक जानकारी नहीं मिल सकती, क्योंकि वजह मैं आपको बताना नहीं चाहता और आप उस वजह को अच्छी तरीके से जानते हैं कि यहां पर ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन क्यों मिलती है। एक एक क्लास की जानकारी देंगे और आप लोगों को मोटिवेट करेंगे। यहां पर आप रहेंगे तो टेंशन फ्री रहेंगे, आपको किसी भी वेबसाइट को, किसी भी दूसरी चीज को देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल चौधरी और आप देख रहे हैं आपका अपना channel daily dose box, Navodaya से जुड़ा हुआ एक प्यारा चैनल जो आपको देता है कंप्लीट इंफॉर्मेशन, सिलेक्शन से लेकर जो भी आपकी ज़रूरतें हैं, सिलेक्शन के टाइम के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, एडमिशन के टाइम के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, एग्जाम में कैसे क्या करना है, सारी चीज़ें आपको मिलती हैं यहाँ पर एकदम फ्री, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई बिल्कुल पैसा नहीं है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, बहुत हो गई इधर उधर की बातें। अब आपको करना है सब्सक्राइब, जो आपको नीचे एक बटन दिख रहा होगा, पहले लाल था अब काला हो गया है, उसको हिट कर दीजिए और बेल आइकन ऑल पे लगा लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको जो है समय से मिल जाए। तो दोस्तों Navodaya Vidyalaya समिति की जो परीक्षाएं हैं वो कराती है सीबीएसई, यानी कि central board of secondary education सारी परीक्षाएं कंडक्ट कराता है। आमतौर पर जो Navodaya का रिजल्ट है वो 40 दिन के अंदर आ जाता है, लेकिन class 6 की बात अलग है। भाई class 6 की जो परीक्षा है वो एक बड़े स्तर पे होती है और पूरे देश में बहुत ज़्यादा फॉर्म पड़ते हैं, तो करेक्शन में भी टाइम लगता है, ओएमआर करेक्शन में भी टाइम लगता है और उसके बाद फिर रिजल्ट को प्रिपेयर करना रहता है, रिजल्ट के प्रिपरेशन में भी काम लगता है, बहुत सारी कट ऑफ लगती हैं। तो class 6 का रिजल्ट मार्च के महीने में आने की पूरी पूरी संभावना है, फरवरी के एंड में भी आ सकता है, लेकिन मार्च में आपका जो रिजल्ट है वो 100% डिक्लेयर हो जाएगा, जहां तक मेरा मानना है। लगभग 15 मार्च तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, क्योंकि अप्रैल से आप लोगों के क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे, अप्रैल से सेशन स्टार्ट हो जाता है सीबीएसई बोर्ड का। अब बात करते हैं भाई, जो परीक्षा 10 फरवरी को हुई क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ की, उसका रिजल्ट कब तक आएगा। देखो फॉर्म की संख्या कम है, जल्दी से कॉपियां चेक हो जाएंगी। तो मेरे हिसाब से मार्च महीने में उसका रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएगा, क्योंकि अप्रैल से वहां पर भी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। और जो Jawahar Navodaya Vidyalaya class 11 का जो रिजल्ट है ना, वो मेरे हिसाब से डिपेंड करेगा सीबीएसई बोर्ड क्लास 10th के रिजल्ट पर। यानी कि जब सीबीएसई बोर्ड क्लास 10th का रिजल्ट आ जाएगा तब आपका क्लास 11th का रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। उससे पहले भी आ सकता है, मैं इस चीज को नकार नहीं रहा हूं, उससे पहले भी आ सकता है, लेकिन रिजल्ट आपका मार्च, अप्रैल, मई, ये कोई फिक्स डेट नहीं है, क्योंकि आप सभी को पता है कि Navodaya Vidyalaya समिति किसी भी रिजल्ट की जो है डेट अपनी फिक्स नहीं करती। पहले से उनका फिक्स नहीं होता है कि यहां पर वो रिजल्ट देंगे, उनका कभी भी रिजल्ट आ सकता है। तो हम मान के चल सकते हैं class 6 का रिजल्ट मार्च के 15 मार्च या फिर उससे पहले थोड़ा सा, और क्लास 9th का रिजल्ट भी लगभग 15-16 मार्च या फिर उससे पहले थोड़ा सा, क्लास 11th का थोड़ा सा बाद में आ सकता है, मार्च के एंड में आ सकता है या फिर अप्रैल में आ सकता है या फिर उससे पहले भी आ सकता है। भाई कुछ नहीं कह सकते, तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। यहां पर आपको अपडेट मिलती रहेगी, जैसी जो अपडेट निकल के आएगी ऑफिशियल वेबसाइट पर। मैं भरोसा करता हूं सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल वेबसाइट navodaya dot G O V dot in, जब तक उस पर नहीं आ जाता भाई मैं भरोसा नहीं कर सकता। जब तक वहां से इंफॉर्मेशन नहीं आएगी मैं कोई भी भरोसा बिल्कुल नहीं करूंगा कहीं पर भी। तो Navodaya Vidyalaya समिति का जो रिजल्ट है वो आ जाएगा, आप बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए, यहां पर बने रहिए। यहां पर आपको डेली नई नई चीजें देखने को मिलती रहती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए और हाँ, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।